नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का PT education के यूट्यूब चैनल पे। आज है हमारा 66वां सत्र और अपने इस इंडियन पॉलिटी की सीरीज में मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं पार्लियामेंट आज से। हमने पीछे का सारा कॉन्स्टिट्यूशनल जितना भी था, फंडामेंटल राइट्स हो, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हो, शेड्यूल्स हो और यूनियन एग्जीक्यूटिव का कुछ हद तक पार्ट हमने वो कवर अप किया है। यहाँ से हम अब अपनी गाड़ी हम पार्लियामेंट की तरफ ले चलेंगे। Rajya Sabha, Lok Sabha, स्पीकर, कैग, ये सारी चीज़ें हम आगे देखेंगे। फिर उसके बाद हम स्टेट लेजिस्लेचर पे चलेंगे। तो इस तरीके से हमारी पूरी ये गाड़ी चलेगी। तो welcome to all. Start करते हैं parliament, Indian constitution, governance and institution related. ये है हमारे पार्लियामेंट की तस्वीर, चित्र उसका। हालांकि बात चल रही है कि इसको तोड़ के एक नया बिल्डिंग स्ट्रक्चर बनाया जाएगा, राइट। स्टार्ट करते हैं कंपोजिशन के साथ। पार्लियामेंट किन चीजों से मिलकर बनता है, ये उठता है पहला सवाल कि आप किसको पार्लियामेंट कहोगे, आपकी नजर में पार्लियामेंट है कौन? तो पार्लियामेंट तीन लोगों से मिलकर बनता है, प्रेसिडेंट, Lok Sabha, Rajya Sabha, राइट। ये आप ध्यान रखिएगा, प्रेसिडेंट, Lok Sabha, Rajya Sabha. इसका मेन प्रिंसिपल फंक्शन है कानूनों को पास करना on the matters that constitution specifies to be within its jurisdiction. जो क्षेत्राधिकार में है, जो संवैधानिक है, उन कानूनों को पास करना, ये इस पार्लियामेंट का प्राइमरी या फिर एक तरीके से कह लीजिए प्रिंसिपल फंक्शन है। उसके बाद ये जो कानून पास करते हैं तो ये कानून किस किस पे बना सकते हैं? पूरे भारत के किसी भी क्षेत्र पे बना सकते हैं, for the whole part of India और any small part of India, for implementing international treaties without consent the states and UTs। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि संसद अगर कोई कानून बना रही है इंटरनेशनल ट्रीटीज को इंप्लीमेंट करने के लिए, तो उसमें राज्यों या यूटीज की, यूनियन टेरिटरीज की कोई भी कंसेंट नहीं ली जाती है। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं। इसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स हैं वो हैं approval and removal of members of council of ministers, amendment of the constitution article 368 South Africa से लिया गया है, approval of central government finances and delimitation of state and UT boundaries. तो ये सारे इसके कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स हैं, फंक्शंस है, की फंक्शंस है, ये आप याद रखिएगा। उसके बाद क्या कैबिनेट के मेंबर्स पार्लियामेंट के मेंबर होते हैं? तो आंसर है हाँ, होते हैं। वो अपनी ऑफिस को एंजॉय करते हैं जब तक उन्होंने कॉन्फिडेंस बना रखा है किसमें, पार्लियामेंट में। उनको एक विश्वास मत प्राप्त हुआ है पार्लियामेंट के अंदर में, तब तक वो पावर को एंजॉय करते हैं and they are the members of parliament also. तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। ये क्लियर है आपको पहली चीज। आगे चलते हैं।
अगला है हमारा मेंबरशिप ऑफ पार्लियामेंट, इनके सदस्य कौन बन सकते हैं। तो मैंने आपको बताया पार्लियामेंट तीन चीजों से मिलकर बनती है, प्रेसिडेंट, Lok Sabha, Rajya Sabha. तो इनकी जो क्वालिफिकेशंस हैं, इनके जो मेंबर्स हैं, इनकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो यहाँ पे पार्लियामेंट में काउंट हो जाएगी। तो बेसिकली मोटा मोटी तौर पे दो है। पहला है उसको भारतीय नागरिक होना पड़ेगा, he or she must be an Indian citizen. Next, अगर वो Rajya Sabha में जा रहे हैं तो उनकी उम्र 30 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, not less than 30 years of age. और अगर वो Lok Sabha के लिए जा रहे हैं तो 25 वर्ष से कम की आयु नहीं होनी चाहिए। तो ये प्राइमरी मोटा मोटी तौर पे दो कंडीशंस होती हैं for the membership of parliament. अगर बात करें duration of houses of parliament की, तो duration of houses of parliament में क्या होता है? Council of State shall not subject to dissolution but 1/3 members thereof shall retire as soon as may be on the expiration of every second year in accordance with the provisions made in that behalf by Parliament by law. सीधे शब्दों में मैं समझा देता हूँ, हमने पहले भी इस पे बात की थी। काउंसिल ऑफ स्टेट से यहाँ मतलब है Rajya Sabha. तो Rajya Sabha जो है वो कभी भंग नहीं होती है, राइट। ऑल्दो उनके जो मेंबर्स होते हैं उनका जो कार्यकाल होता है वो 6 साल का होता है, उनके चेयरमैन का कार्यकाल 5 साल के लिए होता है और हर 2 साल में 1/3 मेंबर्स इनके रिटायर होते रहते हैं। लेकिन काउंसिल ऑफ स्टेट Rajya Sabha भंग नहीं होती है, इनका कोई भी टेन्योर फिक्स नहीं है कि ये इतने साल के लिए है, राइट। ये आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद Lok Sabha unless dissolved prematurely continues for 5 years for the date of appointment for its first meeting. तो जब तक Lok Sabha भंग नहीं हो जाती तो वैसे तो वो 5 साल एंजॉय करेगी, हालांकि ऐसा भी कहीं कुछ लिखा नहीं हुआ है, कन्वेंशनल मेथड है। और उसके बाद जैसे ही 5 साल खत्म हो जाते हैं तो Lok Sabha भंग होकर फिर दूसरी नई Lok Sabha का गठन होता है। तो आज के लिए आपका पहला सवाल यह है कि अभी जो प्रेजेंट Lok Sabha की जो सरकार चल रही है, Modi government for the year 2019 to 2024, तो 2019 से 2024 तक के लिए जो मोदी गवर्नमेंट चुनी गई है, ये कौन सी Lok Sabha है? 12वीं है, 13वीं है, 17वीं है, 19वीं है, 21वीं, कौन सी Lok Sabha है? तो ये आज आपका पहला सवाल है कि ये कौन सी Lok Sabha है, ये आप कमेंट थर्ड में लिख के बताइएगा, राइट। और एक चीज मैं आपको और बता दूं कि अगर किसी ने आपसे पूछा कि पार्लियामेंट का हेड कौन होता है, तो जो एक्चुअल हेड होता है पार्लियामेंट का वो प्राइम मिनिस्टर ही होता है। और प्राइम मिनिस्टर को कौन इन्वाइट करते हैं सरकार बनाने के लिए? प्राइम मिनिस्टर को इन्वाइट करते हैं प्रेसिडेंट। हमने प्रेसिडेंट भी पढ़ा हुआ है, हमने प्राइम मिनिस्टर भी पढ़ा हुआ है, राइट। इसके बाद हम आगे चलते हैं Rajya Sabha. अब Rajya Sabha की बात की जाए तो Rajya Sabha के फेडरल कैरेक्टर्स क्या हैं? संघीय उनके कैरेक्टर एक तरीके से कह लीजिए विशेषताएं। तो सबसे पहला है कि Rajya Sabha जो रिप्रेजेंट करती है बॉडी ऑफ स्टेट्स को रिप्रेजेंट करती है, जितने भी आपके राज्य हैं उनको रिप्रेजेंट करती है Rajya Sabha. तो अगला सवाल है कि क्या Rajya Sabha में सिर्फ और सिर्फ स्टेट्स ही रिप्रेजेंट किए जाते हैं, यूटीज रिप्रेजेंट नहीं किए जाते?
Next question for you, answer yes और नो में दीजिएगा कि क्या Rajya Sabha में सिर्फ स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं या यूटीज के भी होते हैं। आगे बात करते हैं कि हम फेडरल कैरेक्टर देख रहे हैं, ध्यान रखिएगा संघीय विशेषताएं। तो सबसे पहला तो यह है कि ये बॉडी ऑफ स्टेट्स होता है। उसके बाद आर्टिकल 249, क्या है article 249? Parliament can make laws for state list. तीन लिस्ट थे, हमने शेड्यूल पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो स्टेट लिस्ट के जो भी काम है उस पर पार्लियामेंट भी कानून बना सकती है, बट ये कानून को परफॉर्म करना, बनाना, इनेक्ट करना, ये सब किसकी जिम्मेदारी होगी? ये Rajya Sabha की जिम्मेदारी होगी। कुछ मसलों में, यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखिएगा, कुछ मसलों में, नोट में मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं कि इन ऑन सर्टेन मैटर्स Lok Sabha भी ये काम कर सकती है। तो ऐसा नहीं है कि Lok Sabha बिल्कुल नहीं बना सकती, स्टेट लिस्ट पे कानून बना सकती है कुछ मसलों पे। उसके बाद अगर हम बात करें तो article 312, it is related to all India services. किससे रिलेट करता है ये? ऑल इंडिया सर्विसेज से रिलेट करता है। ये फेडरल कैरेक्टर में हम लोग देख रहे हैं, ध्यान रखिएगा। ऑल इंडिया सर्विसेज मतलब कोई भी अगर नई सेवा का गठन करना होगा तो Rajya Sabha ही करेगी, उसे Lok Sabha नहीं करेगी, राइट, ऑल इंडिया सर्विसेज। इसके बाद आर्टिकल 352, 356, 360, ये सारे इमरजेंसी वाले आर्टिकल्स हैं। जर्मनी के हमने कॉन्स्टिट्यूशन से इनको उठा के अपने में बोरो किया है। तो ये सारे के सारे क्या शो करते हैं? फेडरल कैरेक्टर शो करते हैं, किसके? Rajya Sabha के। Article 368, again amendment of the constitution, power of parliament to amend the constitution, borrowed from South Africa. तो ये भी जो है रिप्रेजेंट करती है किसको? फेडरल कैरेक्टर ऑफ Rajya Sabha को। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो अमेंडमेंट होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल एक तौर पे पास किया जाता है आर्टिकल 368 के तहत, तो इसमें जॉइंट सीटिंग नहीं होती है। आगे पढ़ेंगे, बहुत ब्रीफ में इसको पढ़ेंगे, सॉरी बहुत डीप में इसको पढ़ेंगे। इसमें जॉइंट सीटिंग नहीं होती है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो जॉइंट सीटिंग नहीं होती है तो यहाँ पर Rajya Sabha और Lok Sabha के जो पावर्स हैं वो बराबर हो जाते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। कई सवालों में पूछा, कई एग्जाम में पूछा जा चुका है ये सवाल कि Rajya Sabha और Lok Sabha की शक्तियां किन सूरतों में या किन सिचुएशंस में बराबर रहती हैं। 368 joint sitting, constitutional amendment bill, ये तीन वर्ड आप याद रखिएगा। इसके बाद आगे चले तो election of president and his impeachment also form part of federal character of Rajya Sabha. तो ये थे फेडरल कैरेक्टर्स Rajya Sabha के। आज के लिए आपका तीसरा सवाल कि Rajya Sabha जो है हमारे संविधान के कौन से अनुच्छेद में आता है? Which article represents the composition of Rajya Sabha, right? Rajya Sabha के अब देखते हैं नॉन फेडरल कैरेक्टर्स। बेसिकली हम पार्लियामेंट में बात कर रहे हैं तो पार्लियामेंट में हम प्रेसिडेंट पहले कर चुके हैं, आज हम Rajya Sabha पे बात करेंगे। अगला लेक्चर जो रहेगा वो हम Lok Sabha को लेकर बात करेंगे, Lok Sabha की क्या विशेषताएं हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट हमने पहले ही कवर अप कर लिया है, दो पार्ट्स में मैंने कवर अप किया है, आप उसको देख लीजिएगा आराम से। Rajya Sabha के नॉन फेडरल कैरेक्टर्स क्या हैं? Representation of states in Rajya Sabha is based on the principle of equality of states. तो Rajya Sabha में जो रिप्रेजेंटेशन होता है स्टेट्स का वो किस प्रिंसिपल पे होता है? इक्वलिटी ऑफ स्टेट्स, सभी राज्य बराबर हैं, सभी राज्य समान हैं। क्या वाकई ऐसा है? सभी राज्य समान है क्या?
नहीं है, लेकिन फिर भी हम मानते हैं। तो ये इसका क्या है, नॉन फेडरल कैरेक्टर्स है। States are given representation in Rajya Sabha on the basis of population which shows its non federal character. मैंने आपको पहले बोला समान नहीं है, लेकिन हम मानते हैं। Nomination of members of Rajya Sabha is also related to non federal characters. तो बेसिकली जो नॉमिनेट होते हैं इनमें मेंबर्स, वो भी नॉन फेडरल कैरेक्टर शो करते हैं। अगर स्पेशल पावर्स की बात की जाए Rajya Sabha की, जहां पे Rajya Sabha की पावर्स जो है वो Lok Sabha की पावर्स से बड़ी हो जाती हैं, वो scenario special powers of Rajya Sabha, तो वो है आपका आर्टिकल 67B, article 249 और आर्टिकल 312। 312 तो हम देख ही चुके हैं क्या है, नई सेवा का गठन, new formation of all India services. Article 249 भी हमने देखा था कि पार्लियामेंट जो है वो लॉ बनाएगी स्टेट लिस्ट के लिए, और ये काम कौन करेगा, Rajya Sabha करेगी। तो आर्टिकल 67B देखना रह गया। तो आर्टिकल 67B जो है वो बताता है process of removal of vice president from Rajya Sabha, right. तो process of removal of vice president ये किसमें है, article 67B, process of removal of vice president. और ये प्रोसेस स्टार्ट कौन से में होगी, ये प्रोसेस सबसे पहले वाइस प्रेसिडेंट को अगर आपको हटाना है तो ये आपका सबसे पहले स्टार्ट होगा Rajya Sabha से ही, because वो Rajya Sabha के ही चेयरमैन होते हैं, राइट। तो आपके लिए चौथा सवाल कि Rajya Sabha के चेयरमैन तो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, क्या वो Rajya Sabha के मेंबर होते हैं? Can we count the chairman of Rajya Sabha as its member? आज के लिए आपका चौथा सवाल, हाँ और ना में जवाब दीजिएगा। कमेंट थ्रेड में पार्टिसिपेशन बनाए रखिए, इससे आपकी रिवीजन होती रहेगी। जिनको नहीं पता है आंसर उनको भी आंसर पता चलते रहेंगे, और सेशन को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। आगे चलते हैं। Rajya Sabha जो है वो क्रिएट की गई है as a second chamber, council of states कहते हैं ना इन्हें, तो ये सेकंड चैम्बर है। फर्स्ट चैम्बर क्या है, Lok Sabha है, तो ये सेकंड चैम्बर है, लेकिन सेकेंडरी चैम्बर नहीं है, ये आप ध्यान रखिएगा। सेकंड और सेकेंडरी में कंफ्यूज नहीं होना है। स्टेटमेंट देके उल्लू बनाया जा सकता है एग्जामिनर द्वारा, तो आपको उनको बोलना है नो उल्लू बनाविंग, राइट। आइडिया का पहले रिंगटोन आया करता था, अब तो आइडिया और बदल ही गया, अब तो वी आ गया है, कोई VI, right. Rajya Sabha is revisory house and prohibits any kind of its hasty legislation. तो बेसिकली Rajya Sabha जो है मोटे मोटे तौर पे एक रिवाइजरी हाउस है और प्रोहिबिट्स करता है कि अगर कोई भी जो कानून है अगर वो अच्छा नहीं है, बुरा नहीं है, तो अच्छा नहीं है, बुरा है, या फिर वो काफ़ी बेनिफिशियल नहीं है, तो उसको एक तरीके से मना भी करता है। इसके लिए एक तरीके से देखना, इन्वेस्टिगेटिव टाइप रिवाइजरी हाउस है ये, राइट। अब बात करते हैं मेंबरशिप की। तो Rajya Sabha के मेंबरशिप की अगर हम बात करें तो इसमें आते हैं आपके 245 मेंबर्स। 233 तो चुने जाते हैं elected, elected by whom? Elected by elected MLAs, right. और जबकि जो 12 है वो कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट उन्हें नॉमिनेट करते हैं, जो कि बिलोंग करते हैं literature, science, arts, social service, इनसे वो रिप्रेजेंट करते हैं। तो 245 मेंबर है। मैक्सिमम कितने रख सकते हैं? मैक्सिमम ये लिमिट जा सकती है 250 तक।
ये भी आप ध्यान रखिएगा। This is the maximum limit of members of Rajya Sabha, numbers of members of Rajya Sabha. अब इनका वोटिंग सिस्टम क्या होता है, right? First past post the system होता है क्या? First past post the system, FPPS, या फिर PRA system होता है, proportional representation system through single transferable vote. तो आंसर है PRA system होता है। तो the voting process followed by PRA system. What is PRA system? Proportional representation system through single transferable vote and done through open ballot system. Secret ballot system नहीं, ओपन बैलेट सिस्टम, ध्यान रखिएगा। और Rajya Sabha कभी भी डिसॉल्व नहीं होती है। 1/3 ऑफ मेंबर्स इसके हमेशा 2 साल में रिटायर होते रहते हैं। मेंबर्स का टेन्योर 6 साल का होता है, चेयरमैन का टेन्योर 5 साल का होता है। तो ये थी Rajya Sabha. अगले लेक्चर में हम देखेंगे Rajya Sabha के बाद Lok Sabha को। साथ ही साथ अब देख लेते हैं, ये लिस्ट है आपके स्क्रीन पे कि allocation of seats of Rajya Sabha state wise, तो कितनी कितनी सीटें हैं। तो इसमें बेसिकली सारा आपको याद नहीं रखना है, आपको ऐसे याद रखना है कि मैक्सिमम किस में है, मिनिमम किस में है, ये आप देख लीजिए, इससे आपका काम बन जाएगा। जैसे आंध्र प्रदेश में देखें तो 11 है, अरुणाचल में देखें तो 1 है, बिहार में देखें तो 16 है नंबर ऑफ सीट्स, और मेंबर्स हैं 14, सिर्फ 2 वैकेंट हैं यहाँ पे, तो 11 मेंबर्स ही देख लेते हैं बेसिकली, 14। इसके बाद आपका जो यहाँ पे हाईएस्ट दिखाई दे रहा है महाराष्ट्र में 19, तो अभी तक सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है, तो ये आपको देखना है ध्यान से, राइट। यहाँ पे अगर हम देखें तो इस लिस्ट में सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में आ रहा है, तो सबसे हाईएस्ट किस में है? उत्तर प्रदेश में। तो इस तरीके से आपको मैक्सिमम और मिनिमम देखना है। मिनिमम तो 1 है और काफ़ी में है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में आप मेघालय ले लीजिए, मिजोरम ले लीजिए, नागालैंड ले लीजिए, राइट। तो वहाँ पे तो सिर्फ एक ही है, पुडुचेरी में भी एक ही है, सिक्किम में भी एक ही है और त्रिपुरा में भी एक ही है। तो जनरली जो आपके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है वहाँ पे एक ही है, एक ही सिस्टम, यानी एक ही वहाँ पे रिप्रेजेंटेशन है, एक ही सीट है, एक ही मेंबर है Rajya Sabha को रिप्रेजेंट करने के लिए, राइट। मिलेंगे अगले फैंटास्टिक सेशन में। सेशन आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं, शेयर ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट थ्रेड में पार्टिसिपेशन भी रखें। बहुत सारे अच्छे अच्छे लिंक्स आपके लिए यहाँ पर हैं, इनका पूरी तरीके से लाभ उठाएं। हम मिलेंगे अगले एक्साइटिंग सेशन में जिसमें हम जानेंगे Lok Sabha क्या है, उसकी क्या क्वालिटीज़ हैं और एग्जाम में किस तरीके के सवाल बनते हैं वो भी हम देखेंगे। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।